हेलो एवरीवन, पिछली वीडियो में हमने यहाँ से पीछे के क्वेश्चन किए थे, जिसमें हमने गायों और भेड़ों से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन किए थे। आज हम भैंसों से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन हल कर रहे हैं। तो चलते हैं चौदहवां क्वेश्चन, भैंस की किस नस्ल का ललाट भारी व आंखें उभरी हुई होती हैं? तो भैंस की किस नस्ल का ललाट भारी व आंखें उभरी हुई होती है? तो कौन सी भैंस आ जाएगी? मेहसाणा। मेहसाणा जो भैंस होती है उसका ललाट भारी और आंखें उभरी हुई होती है। दोस्तों मेहसाणा जो भैंस होती है वो गुजरात का मेहसाणा, बनारस, काड़ा आदि क्षेत्रों में ये पाई जाती है। तो अपना आंसर हो जाएगा मेहसाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भैंस की किस नस्ल का जन्म स्थान हरियाणा का रोहतक व हिसार जिला है? तो कौन सी नस्ल का रहेगा? मुर्रा जो नस्ल है उसका जन्म स्थान हरियाणा का रोहतक व हिसार जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोलहवां क्वेश्चन, भैंस की किसका रंग सूर मुर्रा व सूरती का मिश्रित काला भूरा होता है? तो कौन सी नस्ल का हो जाएगा? मेहसाणा। मेहसाणा नस्ल का रंग सूरती और मुर्रा का मिश्रित काला भूरा होता है, मेहसाणा नस्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंस की किस नस्ल के सींग लंबे व आकृति अशिया दांतला सिकल शेप की होती है? तो मेहसाणा, मुर्रा, सूरती या उपयुक्त सभी। तो कौन सी नस्ल का सींग लंबे व आकृति हसिया दांतला सिकल शेप की रहेगी? तो कौन सा आंसर आ जाएगा इसमें से? सी, आंसर सी, सूरती। सूरती का जो होते हैं सींग लंबे व आकृति हसियाकार दांतला सिकल शेप की। नेक्स्ट, भैंस की किस नस्ल का अन्य नाम चरोतरी व नणियादी है? मेहसाणा, जाफराबादी, सूरती या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कौन सी का हो जाएगा दोस्तों? तो अपना आंसर आ जाएगा सी, सूरती। सूरती का अन्य नाम चरोतरी व नणियादी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीली रावी भैंस का उद्गम स्थल कौन सा है? तो नीली रावी भैंस का उद्गम स्थल है तो फिरोजपुर, अंबाला, पटियाला, करनाल। जो दोस्तों नीली रावी भैंस जो होती है ये जो पाई जाती है, इसका जो उद्गम स्थल है वो रावी व सतलज नदी का सिंचित क्षेत्र है, यानी रावी और जो सतलज नदी है उसके आसपास ही इसका उद्गम क्षेत्र है, उद्गम स्थल है। तो इनमें से कौन सा हो जाएगा? इनमें से हो जाएगा फिरोजपुर। फिरोजपुर फिरोजपुर के आसपास इसका उद्गम स्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंस की किस नस्ल का जन्म स्थान गुजरात के सूरत, सूरत आनंद बड़ौदा है? नीली रावी, तो नीली रावी का तो सतलज और रावी नदी है। भदावरी, भदावरी का भी नहीं है। मुर्रा, मुर्रा का भी हरियाणा है। तो कौन सा हो जाएगा? सूरती। तो गुजरात के सूरत आनंद बड़ौदा से हैं सूरती, नाम से पता चल रहा है सूरती, तो गुजरात के सूरत इसका उद्गम स्थल माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस भैंस के सींग मुड़े व जलेबी नुमा होते हैं? मुड़े व जलेबी नुमा होते हैं। A option Murrah, B Surti, C Bhadauri या फिर उपयुक्त सभी। तो कौन सी नस्ल के सींग, कौन सी भैंस, भैंस की कौन सी नस्ल के सींग मुड़े व जलेबी नुमा होते हैं? तो कौन सा आ जाएगा? मुर्रा। जो मुर्रा जो भैंस होती है उसके ही सींग मुड़े हुए होते हैं। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने आपसे पूछा था कि मुर्रा भैंस का अनुसं-, अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है, तो वो कहाँ पे रहेगी? कुमेर भरतपुर में मुर्रा का अनुसंधान केंद्र है। यानी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है इसकी? मुर्रा की कुमेर भरतपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भैंस की किस नस्ल के सींग चपटे नुकीले व पीछे की तरफ मुड़े हुए होते हैं? कौन सी? नीली रावी, मुर्रा, भदावरी या उपयुक्त सभी। तो नीली रावी का तो नहीं होगा। मुर्रा, मुर्रा का भी हमने देखा गोल होते हैं, तो कौन सी हो जाएगी इसमें? भदावरी। तो अपना आंसर क्या आ जाएगा? भदावरी। भदावरी जो भैंस होती है उसके ही सींग चपटे नुकीले हुए पीछे की तरफ मुड़े हुए होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंस की किस नस्ल का अन्य नाम पंच कल्याणी व पंचभद्रा है? पंच कल्याणी व पंचभद्रा है। भदावरी, सूरती, मुर्रा या नीली रावी। तो कौन सी नस्ल का अन्य नाम पंच कल्याणी व पंचभद्रा है? तो कौन सी हो जाएगी इसमें दोस्तों? इसमें अपना आंसर हो जाएगा डी, नीली रावी। नीली रावी का उद्गम स्थल रावी व सतलज नदी के आसपास का क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंस की किस नस्ल में सिर व पैर में सफ़ेद धब्बे होते हैं? सिर व पैर में सफ़ेद धब्बे किसमें होते हैं? मुर्रा में, मेहसाणा में, सूरती में या नीली रावी में? तो अपना आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नीली रावी। नीली रावी का जो क्षेत्र होता है वो कौन सा है? पंजाब का फिरोजपुर, अमृतसर, मुरादाबाद, बरेली और रामपुर, नैनीताल आदि जिलों में ये नीली रावी भैंस पाई जाती है, जिसे पंच कल्याणी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंसों में से सबसे लंबा दूध काल भैंस की किस नस्ल का होता है? यानी कौन सी भैंस की नस्ल है जो सबसे ज़्यादा दूध लंबे समय तक दूध देती है? यानी कि लंबे समय तक कौन सी भैंस है जो दूध देती है? मुर्रा, भदावरी, सूरती या मेहसाणा? तो, तो अब इसमें अपना आंसर क्या हो जाएगा? मेहसाणा। मेहसाणा जो भैंस होती है वही सबसे ज़्यादा समय तक दूध देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जाफराबादी भैंस में प्रति ब्यात औसतन दूध उत्पादन कितना होता है? यानी जाफराबादी जो भैंस होती है वह औसतन एक ब्यात में कितना लीटर दूध दे देती है? चौदह सौ से दो हज़ार लीटर प्रति ब्यात, बारह सौ से सत्रह सौ लीटर प्रति ब्यात, हज़ार से अठारह सौ लीटर प्रति ब्यात और नौ सौ से ग्यारह सौ लीटर प्रति ब्यात। तो जो जाफराबादी होती है वह दूध दोस्तों कमी देती है, तो डी ऑप्शन रहेगा इसमें अपना नौ सौ से ग्यारह सौ लीटर प्रति ब्यात। सत्ताईसवां क्वेश्चन, भैंस की किस नस्ल का रंग भूरा काला तांबे जैसा होता है? भूरा काला तांबे जैसा होता है, मुर्रा, मेहसाणा, सूरती या भदावरी? तो क्या हो जाएगा दोस्तों इसमें? इसमें हो जाएगा भदावरी। भदावरी का ही रंग चमकीला काला भूरा तांबे जैसा होता है। भैंस की किस नस्ल के दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है? सर्वाधिक वसा कौन कौन सी नस्ल के भैंस में पाई जाती है? तो कौन सी में पाई जाती है? नीली रावी, सूरती, भदावरी, मेहसाणा। कौन सी नस्ल है जिसमें सबसे ज़्यादा वसा पाई जाती है? तो अपना आंसर हो जाएगा भदावरी। भदावरी जो भैंस होती है इसमें सबसे ज़्यादा वसा यानी फैट पाई जाती है। तो इस नस्ल के दूध में वसा दोस्तों लगभग बारह से चौदह परसेंट इसमें वसा पाई जाती है। तो अपना आंसर हो जाएगा भदावरी।
बारह से चौदह परसेंट इसमें वसा पाई जाती है। भैंस की किस नस्ल का अन्य नाम दिल्ली बफेलो है? दिल्ली बफेलो कौन सी भैंस की नस्ल का नाम है? तो दोस्तों क्या हो जाएगा? मुर्रा। मुर्रा जो भैंस होती है उसका ही नाम अन्य नाम दिल्ली बफेलो है, क्योंकि ये दिल्ली व उसके आसपास के क्षेत्रों में ही इसका उद्गम हुआ है, यानी और वहीं पे ये ज़्यादा मात्रा में पाई जाती हैं, ज़्यादा संख्या में ये वहाँ पर पाई जाती हैं, इसके कारण ही इसे दिल्ली बफेलो नाम दिया गया है। तो अपना आंसर हो जाएगा ए मुर्रा। भैंस की किस नस्ल को मिनी एलिफेंट बफेलो के नाम से जाना जाता है? मिनी एलिफेंट बफेलो कौन सी नस्ल को कहते हैं? मुर्रा, सूरती, जाफराबादी, तराई। तो क्या आ जाएगा दोस्तों इसमें? मिनी एलिफेंट बफेलो किसे कहते हैं? जाफराबादी को। जाफराबादी को ही मिनी एलिफेंट बफेलो कहते हैं, क्योंकि इसका शरीर भारी व लंबा और ढीला ढाला होता है, जिसके कारण इसे मिनी एलिफेंट बफेलो कहा जाता है। यह गुजरात के अहमदाबाद, काठियावाड़ा क्षेत्र आदि में इसकी उत्पत्ति क्षेत्र पाया जाता है और उसी के आसपास इसका ज़्यादा संख्या में ये पाई जाती है। इकतीसवां क्वेश्चन, भैंस की कौन सी नस्ल का जन्म स्थान उत्तर प्रदेश का आगरा व मध्य प्रदेश का ग्वालियर क्षेत्र है? कौन सी नस्ल है जिसका उद्गम स्थल उत्तर प्रदेश, आगरा व एमपी का ग्वालियर क्षेत्र है? नीली रावी, तो नीली रावी का तो सतलज और रावी नदी का क्षेत्र है। सूरती का सूरत है। भदावरी, तो भदावरी का कौन सा क्षेत्र है? भदावरी का आगरा जिले का भदावरी क्षेत्र, चंबल घाटी आदि वो ग्वालियर क्षेत्र ही इसका जन्म स्थान है। तो अपना आंसर हो जाएगा भदावरी। भदावरी अपना आंसर हो जाएगा इसमें। ये भदावरी क्षेत्र में, भदावरी क्षेत्र में, चंबल घाटी वाले क्षेत्र में ये पाई जाती है। तो इकतीसवां क्वेश्चन में अपना आंसर हो जाएगा option C Bhadawari. Next question, भैंस की भदावरी नस्ल में प्रति ब्यात औसतन दूध उत्पादन कितना होता है? यानी भदावरी एक बार एक ब्यात में औसतन कितना लीटर दूध दे देती है? पंद्रह सौ से अठारह सौ, अठारह आठ सौ से बारह सौ, हज़ार से पंद्रह सौ, दो हज़ार से पच्चीस सौ। तो इसमें अपना आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आठ सौ से बारह सौ लीटर प्रति ब्यात ये दूध दे देती है औसतन में भदावरी भैंस। भदावरी भैंस कहाँ कहाँ पाई जाती है? तो आगरा, उत्तर प्रदेश के आगरा जिले का भदावरी क्षेत्र, चंबल घाटी, एमपी का ग्वालियर आदि क्षेत्रों में भदावरी नस्ल की उत्पत्ति हुई है और राजस्थान के भरतपुर, धौलपुर क्षेत्र आदि क्षेत्रों में यह मुख्यतः पाई जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंस की मेहसाणा नस्ल के दूध में कितनी प्रतिशत वसा पाई जाती है? यानी जो मेहसाणा नस्ल है उसके दूध में कितनी वसा पाई जाती है? आठ से दस, पाँच प्रतिशत, सात से आठ प्रतिशत या चार प्रतिशत। तो कितने प्रतिशत पाई जाती है दोस्तों? तो इसमें ऑप्शन सी अपना आंसर हो जाएगा, लगभग सात से आठ प्रतिशत इसमें वसा पाई जाती है। और प्रति ब्यात ये लगभग औसतन बारह सौ से सत्रह सौ लीटर प्रति ब्यात ये दूध देती है भैंस मेहसाणा नस्ल, भैंस की मेहसाणा नस्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में एन बी ए जी आर के अनुसार भारत में भैंसों की कुल पंजीकृत नस्लें कितनी हैं? यानी कितनी नस्लें अभी के टाइम में पंजीकृत हैं? तिरपन, सैंतीस, चौवालीस या बीस। तो इसमें अपना आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बीस नस्लें अभी के टाइम में पंजीकृत हैं। रिवर बफेलो व स्वैम्प बफेलो में क्रमशः गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? रिवर बफेलो व स्वैम्प बफेलो में क्रमशः गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? तो कितनी हो जाएगी? पैंतालीस से पैंतालीस पचपन, अड़तालीस पचास, पचास अड़तालीस या साठ बासठ। क्रमशः गुणसूत्रों की संख्या तो कितनी होती है दोस्तों? सी, पचास से अड़तालीस इसमें क्रमशः गुणसूत्र पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंस पालन में भारत का कौन सा राज्य वर्तमान में प्रथम स्थान है? यानी किस कौन से राज्य का प्रथम स्थान है भैंस पालन में? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात। तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों इसमें? ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा भैंस पालन किया जाता है, तो उत्तर प्रदेश अपना आंसर इसमें हो जाएगा। स्वैम्प बफेलो व रिवर बफेलो से किस कारण भिन्न नस्ल, यानी दोनों दोनों में क्या गुण हैं जो अलग-अलग दिखाई देती हैं, दोनों में क्या फर्क है? रंग के आधार पर, सींगों के आधार पर, दूध उत्पादन के आधार पर और गुणसूत्रों के आधार पर। तो किस कारण से दोनों अलग-अलग दिखाई देती हैं? तो कौन सा हो जाएगा इसमें से? गुणसूत्र, यानी गुणसूत्र के आधार पर ही दोनों अलग-अलग रहती है, वरना रंग भी सेम होता है लगभग, सींग भी लगभग सेम ही होते हैं और दूध भी लगभग सेम ही देती है स्वैम्प बफेलो व रिवर बफेलो। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इस भैंस की नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंस की कौन सी नस्ल सबसे हल्की श्रेणी की होती है? यानी सबसे हल्की श्रेणी की नस्ल कौन सी होती है? मेहसाणा, मेहसाणा, जाफराबादी, सूरती, भदावरी। तो सबसे हल्की श्रेणी कौन सी होती है? तो सबसे हल्की श्रेणी हो जाएगी, अपना आंसर इसमें हो जाएगा सूरती सबसे हल्की श्रेणी की भैंस होती है। नेक्स्ट, तो आज इतने से ही है, यहाँ से आगे की क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।